नमस्कार, मैं रिशु कुमार आप सभी का ShikshaShree में स्वागत करता हूं। तो चलिए बिना देरी के gk Super 30 के क्लास को स्टार्ट करते हैं, जिसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट gk के टॉप 30 क्वेश्चंस को 10 मिनट में पूरा किया जाता है। ये 30 क्वेश्चंस आपके सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, जैसे कि UPSC, NTPC, group D, SSC, सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। और एक और सूचना कि आप लोग फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम से जुड़ जाएं, वहाँ भी एग्ज़ाम से रिलेटेड करंट अफेयर्स के सेक्शन को कराया जाता है, क्विज, इन सारे क्वेश्चंस को वहाँ पर पोस्ट किया जाता है, जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो आप लोग सारे जगह जुड़ जाएं। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं।
आज का पहला क्वेश्चन है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? Who became the first viceroy of Portuguese colonies in India? Option है डायज, वास्को डी गामा, अल्मेडिया या फिर अल्बुकर्क। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी, अल्मीडा। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? Which metal was not known by the Harappans? Option है सोना एवं चांदी, तांबा एवं कांस्य, टीन एवं सीसा या फिर लोहा। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी, लोहा, आयरन से परिचित नहीं थे। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को कब पराजित किया? ऑप्शन है 352 ईसा पूर्व में, 305 ईसा पूर्व में, 173 ईसा पूर्व में या फिर 261 ईसा पूर्व में। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी, 305 ईसा पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में व्यापार के लिए फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का संस्थापक था। Who was the founder of the French East India Company for trade in India? Option है Colbert, Francois Martin, Francois Caron या फिर डिले है। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए, कॉल्बर्ट। अगला क्वेश्चन है, डच लोगों द्वारा भारत में व्यापार के लिए किस या फिर किन बंदरगाहों का उपयोग किया गया? ऑप्शन है पुलिकेट, मसूलीपट्टनम, नागापट्टनम या फिर ऑल ऑफ these. इसका जो सही उत्तर होगा वो डी, ऑल ऑफ these, सभी पोर्ट का उपयोग किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल है। The most recognise period of Harappan civilization is. Option है 2800 ईसा पूर्व से 2000 ईसा पूर्व, 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व, 3500 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व, या फिर निश्चित नहीं हो सकता है, कुड नॉट बी डिटरमाइंड। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी, 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। सातवां क्वेश्चन है, मौर्य काल में गुप्तचरों का क्या कहा जाता था? ऑप्शन है स्फिनिक्स यानी कि गूढ़ पुरुष, डिटेक्टिव, गुप्तचर, ऑर्गेनाइजेशन एंड कम्युनिकेशन यानी कि संस्था एवं संचार, या फिर इन्वेंटर खोजी। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, गूढ़ पुरुष, स्फिनिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? When did Vikram Samvat start? Option है 78 ईस्वी, अंठावन ईसा पूर्व, 72 ईसा पूर्व या फिर 56 ईसा पूर्व। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, अंठावन ईसा पूर्व, 58 बीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस यूरोपीय समुदाय ने भारत के साथ प्रथम व्यापारिक संबंध स्थापित किया था? ऑप्शन है ब्रिटिश, डच, फ्रेंच या फिर पोर्तुगीज। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी, पोर्तुगीज, पुर्तगाली लोग। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार की मृत्यु के समय अशोक किस प्रांत का गवर्नर था? ऑप्शन है उज्जैन, टैक्सिला, स्वर्णगिरी या फिर तोसली। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, उज्जैन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थित था। तक्षशिला यूनिवर्सिटी वाज लोकेटेड कहाँ पर? ऑप्शन है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या फिर Burma. The correct answer is Pakistan. Next question है, उत्तेजना के समय निम्न में से कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है? Which of the following hormones is released in excess during stimulation? Option है कॉर्टिसोन, सीरोटोनिन, एड्रेनालिन या फिर एस्ट्रोजन। इसका यहाँ पर दो करेक्ट आंसर होगा, एक होगा कॉर्टिसोन और दूसरा होगा एड्रेनालिन। ये दो हार्मोन्स हैं जो कि रिलीज होते हैं ड्यूरिंग स्टिमुलेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? Who was the actual founder of Portuguese power in India? Option Vasco da Gama, Albuquerque, Bartolome Dias या फिर जॉर्ज ऑक्सडेन। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, अल्बुकर्क।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय था? ऑप्शन है मैसूर, हैदराबाद, मराठों का राज्य यानी कि किंगडम ऑफ मराठाज या फिर अवध। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी अवध। अगला क्वेश्चन है, अवध के नवाब वाजिद अली शाह को ईस्ट इंडिया कंपनी ने गद्दी से उतार दिया था। ऑप्शन है अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ पचपन में, अठारह सौ छप्पन में या फिर अठारह सौ सत्तावन में। इसका जो सही उत्तर होगा वो सी अठारह सौ छप्पन में। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश द्वारा निम्नलिखित में रैतवाड़ी प्रथा लागू की गई थी कहाँ पर? ऑप्शन है बंगाल प्रेसिडेंसी में, मद्रास प्रेसिडेंसी में, मुंबई प्रेसिडेंसी में, बॉम्बे प्रेसिडेंसी में या फिर बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसी में। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवारी प्रथा अंग्रेजों द्वारा लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश द्वारा कुशासन का बहाना लेकर निम्नलिखित प्रांतों में से किस एक का शासक हटा दिया गया था? ऑप्शन है अवध, झांसी, नागपुर या फिर सतारा। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, अवध का। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजपूत राज्यों में से कौन सा सर्वप्रथम सिंध के द्वारा ब्रिटिश राजनीतिक प्रभाव में आया? ये सारे क्वेश्चंस हिस्ट्री से पूछे जा रहे हैं, मॉडर्न हिस्ट्री से। तो आप लोग मॉडर्न हिस्ट्री को डिटेल में समझने के लिए हमारे ही चैनल पर मॉडर्न हिस्ट्री के टॉप इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, उसे भी ज़रूर देखें। चैनल के प्लेलिस्ट में डेडिकेटेड प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, वहाँ से आप लोग देखें उसे, उसको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन भी किया गया है। इसका ऑप्शन है करौली, बीकानेर, जयपुर या फिर Jodhpur. Which of the following Rajput state first came to British political influence through a treaty? The correct answer is Jodhpur. Next question है, निम्नलिखित में से किसकी सबसे छोटी जीवित कोशिका होती है? ऑप्शन है बैक्टीरियम, फंगस, वायरस या फिर ईस्ट। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, फंगस की। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश साम्राज्य में ऊध का विलयन हुआ था। Oudh was merge in the British Empire कब? ऑप्शन है वर्ष अठारह सौ तिरपन में, वर्ष अठारह सौ चौवन में, वर्ष अठारह सौ पचपन में या फिर वर्ष अठारह सौ छप्पन में। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी, वर्ष अठारह सौ छप्पन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के बारे में जानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। The most important source to know about Ashoka was. Option है आहत मुद्रा, हार्ट मनी, शिलालेख यानी कि इंस्क्रिप्शन, यूनानी लेख यानी कि ग्रीक आर्टिकल, या फिर बौद्ध साहित्य, बुद्धिस्ट लिटरेचर। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, इंस्क्रिप्शन, शिलालेख। इन सारे को डिटेल में एंशियंट हिस्ट्री में कवर किया गया है, जो कि हमारे चैनल के प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, उसे भी ज़रूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पाटलिपुत्र को पोलीब्रोथा कहा? Who called Pataliputra as Polybrotha? Option है मेगास्थेन, स्ट्रेबो, प्लूटार्क या फिर एरियन। इसका जो सही उत्तर होगा वो ए होगा, मेगास्थेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डलहौजी की हड़प नीति यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत में किस राज्य को हस्तगत करने के निर्णय को डायरेक्टरों की सभा ने अनुमोदन नहीं किया? The assembly of directors did not approve the decisions to hand over which state under Dalhousie's doctrine of lapse. Option is Sambalpur, Satara, Udaipur और करौली। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, करौली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल में निम्न में से कौन सा कारखाना डचों ने स्थापित किया था? ऑप्शन है बंडेल, चिनसूरा, हुगली या फिर श्रीरामपुर। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, चिनसूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? ऑप्शन है बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोका या फिर बिंबिसार। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, चंद्रगुप्त मौर्य ने। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? ऑप्शन है पाणिनि, आलार कलम, कपिल या फिर पतंजलि। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, आलार कलाम। अगला क्वेश्चन है, ईईजी का प्रयोग किसके कार्य का पता लगाने के लिए किया जाता है? EEG is use to determine which function. Option है हार्ट, प्लूरल, किडनी या फिर ब्रेन। इसका जो सही उत्तर होगा वो डी होगा, ब्रेन का। अगला क्वेश्चन है, बिना निषेचन के अंडे के विकास को कहते हैं। What is the development of eggs without fertilization? Option है गैमेटोजेनेसिस, पार्थिनोजेनेसिस, ओगेनेसिस या फिर मेटामॉर्फोसिस। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, पार्थिनोजेनेसिस।
अगला क्वेश्चन है, मानव रुधिर में मौजूद शर्करा की अधिकतर मात्रा होती है। Human sugar contain high amount of sugar. Option है सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज या फिर lactose. The correct answer is glucose. और आज का लास्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? Where is the largest Buddhist stupa in India located? Option है सारनाथ, सांची, गया या फिर अजंता। इसका जो सही उत्तर होगा वो बी होगा, सांची में, मध्य प्रदेश में है। इस तरीके से ये gk सुपर 30 का आज का क्लास यहीं पर ख़त्म होता है। 10 मिनट में 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होता है। तो इसे आप लोग ध्यान से देखा करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। और पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर सारे क्लास के पीडीएफ अवेलेबल होते हैं। अंत में धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।